हलो चैंपियंस कैसे हैं आप तो हम आपके सामने लेके आए हैं जो आपकी लाइफ को चेंज कर दे और साथ ही साथ बच्चों आपकी फैमिली की लाइफ को भी चेंज कर देगा जी बिलकुं सही सुना आपने क्योंकि आप में से जो जादा तर बच्चे हैं वो एक महीने बासकर भईया हमारे साथ में हैं so hello everyone so I hope सभी अच्छे तरी के से पड़ाई कर रहे होंगे आपका जो एक्जाम है जे 24 का वो काफी नस्दीग आ चुका है और ऐसे किस में सर मुझे सा लगता है कि बहुत दर लगता है क्या कि पढ़ा हर को ही रहा होता है सब के पास भई सेम 24 लेकिं सर डर बहुत आता है और ऐसे में क्या करना चाहिए आपको बताना तो पड़ेगा सा कुछ तो solution चाहिए होता है बिलकुल सर आपने बहुत ही मतलब मेरे को लगता है कि बच्चों का क्यों आपने पूछ लिया मुझ से इतने सारे प्लैटफॉम है पढ़ा भी हर कोई राहे और सर पड़ भी हर कोई राहे लेकिन सलेक्शन सर सबका नहीं होगा 12 लाख बच्चे यहां पर एक्जाम देने वाले हैं और सलेक्शन चाहिए मुश्किल से 30-40 अजार बच्चों का होगा जिनको अच्छा कोलेज मिलेगा वो भी सर एनाइटी कोलेज ठीक है और इन म आज बजे से रेंक बूश्टर सिरीज बेलकुल आपने सई सुना सर रिक मूश्टर से रेंक बूश्टर सिरीज है लेकिन नया क्या है ये तो बताइए ये तो सिरीज है काफी आती रहती है तो देखर मैं आपको यहां पर बताओंगा लेकिन जाईएगा मत पूरा Elena session देख आपको अच्छे से फील करवाएंगे वह IIT वाली लाइफ तो यहां पर बच्चों मैं आपको बताऊंगा जो यह सीरीज है पूरी बेस्ट है बच्चों शॉर्ट शॉर पे मतलब आपका एक लेक्चर जो हम देने वाले हैं आपको वह आपके चार मार्क्स को कन्फर्म करेगा विकोस हम यहां पर आपको कोई भी ऐसा कंसेप्ट लेके आएंगे सर इनके लिए या तो फिजिक्स का होगा केमिस्टी का होगा या मैथ का होगा अगर आप केमिस्टी का कोई लेक्चर इनके लिए लेके आए हैं तो पहले आपको उस कंसेप्ट को पूरा पढ़ाएंगे टॉपिक के और आप बच्चों को बताएंगे कि ये 2021, 22, 23 में आया है, 19 में आया है, 20 में आया है, तो ये 24 में भी आयेगा 100%, इसलिए सर इसको मैंने का शॉट शॉर, ये तो बहुत शांदर होगा, इसलिए हमें पहले से पता रहेगा कि क्या आने वाला इस सार, आपको हर एक lecture जो भी इसके अंदर आएगा, वो आपके हर एक lecture, हर चप्टर का चार नमर का फिक्स करेगा, याने की मतलब आपके एक minimum नमर जितने जरूरत होगी आपको, वो आपके बास हमेशा रहेंगे, आप हमेशा safe site रहने वाले हो, और प्लस नाम की rank booster है, तो rank तो boost होगी ही होगी, यह तो fix है, आप सब स्टडी कर रहे हो, बड़ी तरी किसे, अपना paper देते रहते हैं, तो test देते रहते हैं, लेकिन कहीं नगे यह भी रह जाता है, कमी होती है, कि हमेशा एक limit रुख जाती है, उसके बाद अब कैसे जाएं, तो यह तो आपको हो नहीं वाला ही, यह तो कैसे करें, हाँ, यह भी होता है, क्योंकि syllabus complete होना, एक अलग बात है, लेकिन अगर revision नहीं हुआ, तो सर वो सब कुछ वेश्टेज है, बिलकुल revision तो सर चाहिए, तो भाई, यह जो हम लेके आ हैं, आपको एक revision का काम करेगा, आपको बताएगा, कि यह यह चीजे पढ़ लो, जो second category है, sir, काफी बच्चे यहां पर ऐसे होंगे, जिन्होंने board की वज़ए से अपनी JEE की preparation को खतम कर दिया, hold पर रखा होगा, यह भी एक चीज रह जाती है, मतलब की donor type की बच्चे, जो complete कर चुके हैं, उनका भी फाइदा है, और जिनको अभी लगता है, और बोर्स हैं, सब कुछ कर जाओगे, मतलब आपको जितने भी lectures मिलेगे, आप यह सोच के देखिएगा, कि वो एक lectures आपके 4 marks को increase कर रहा है, और आपको यह बता रहा है कि अब से आपके जो questions आएंगे, वो यहीं से आएंगे, बिलकुल, तो बासकर सर मुझे आप यह बताये कि आप जो बच्चों को बिलकुल बता रहे हैं, आप बच्चों को वहां पोचा आरे हैं, जो इनका dream college है, वहां पे आप अल्रेडी सर इतना अच्छा, आपको बहुत अच्छा लगता है, इतनी facility रहती है, आपको खुद रहते हो, आपका life पूरा बदलता है, इतने सादा लोग होते हैं, इतनी सारी thinking होती है, बहुत सारे लोगों से मिलते हो, इतना knowledge रहता है वहां पे, कि आपका mindset खुल जाता है, बहुत अच क्योंकि सर, हमें यह पता है कि हमारे जो बच्चे हैं सर, हमसे जो पढ़ चुके हैं, अभी आपको experience की बात यहां पे करने वाले हम, तो वो बच्चे हैं, जो IIT से सर, pass out हो चुके हैं, और अभी कुछ बच्चे ऐसे हैं, जो अभी पढ़ रहे हैं recent में, तो वो सब कुछ ब देखिए, हमारा यह सर, ground है, पर यह हमारा hole है, जहां पर हम, सब कैफिटर, CCD, सब कुछ होता है, सर, मैंने शुरू किया रहे हैं, तो मेरे तो बहुत सार adventure है, बहुत बच्चे अब बैट कर रहे हैं कि सर, पहले बता दो, कौन-कौन पढ़ाने वाले हैं, तो यार, इसकी जही की रहा को आसान कर देंगे, बिलकुल, सुपर, इजी, और शॉर कर देंगे, कि अब तो हो गया, क्योंकि अभी हम दोनों ही नहीं है, बच्चो, अभी एक और सर है, जो कि आप बहुत देर से वेट कर रहे हैं, हमारे मनोसर, जो कि आपको पढ़ाएंगे physics, और यह यार बच्चों को मेंटर किया है, कि इस वालब बहुत ज्यादा, कि बहुत प्रमूट किया है, बहुत समझाय है, प्रॉपर गाइड है, सर दो देते हैं, मज़ा आ जाता है, तो एक काम करते सर, इनहीं की जोबानी सुन लेते हैं, कि यह IIT के बारे में क्या सोचते है, यह इनकी 21st century में आपके emotions पर नहीं होने चाहिए, data पर होने चाहिए, है न, decision must be based on data, not on emotions, तो यहाँ पर मैंने पूरा का पूरा data analysis किया हुआ है, कि कौन से chapter से J.E.Mains में questions जो आते हैं, सबसे ज़्यादा आते हैं, कौन से topics पर questions बहुत ज़्यादा बनते हैं, और कौन से patterns पर आपको most repeated questions मिले हैं, तो आप जब मेरे session को attend करेंगे, और जब आप J.E.Mains के real exam में बैठेंगे, तो आपको यह लगेगा कि यार यह question तो sir की class से किया था, बिल्कुल सेम ऐसा question sir ने कराया था, और बिल्कुल हम ऐसा नहीं है कि आपको concept नहीं आता, तो concept नहीं पढ़ाएंगे, shortcut trick भी आपको साथ साथ बताऊंगा, और जो most probable question है, उनकी shortcut trick अगर आपको याद रहेगी, तब तक ही, हाँ सर ने, यह patterns कराएंगे, उनकी tricks भी आपको याद है, तो आपके questions करने की speed है न, वो भी बहुत जल्दा improve हो जाएगी, और एक बार speed आपकी improve हो गई, आपके patterns आपको सारे समझ में आगे, तो आपकी rank भी improve हो जाएगी, हमारा main focus आपकी rank पर है, और यह जो रिष्टा बनेगा न, यह एक छोटा रिष्टा नहीं है, आप जब rank अच्छी rank लेके आने के बाद, हमसे पूछेंगे, कि सर, counselling में मैं कौन सा college को fill कर दू, उसमें भी आपको help करेग ठीक है, तो मिलते हैं, live class में, अच्छा, live attend करना नहीं भूलना, क्योंकि live attend करेंगे, तो live बन जाएगी, otherwise backlog आपका इखटा होता रहेगा, तो मिलते हैं, live class में, बाकी की detail आपको आगे मिलेगी, तो यहाँ पे यार सर, मुझे तो मज़ा आ गया, मतलब तरकी जो यहाँ पे लेकिन आज की ताइम पे सा, hard work के सा, smart work करना बहुत जादा जरूरी है, तो यह तो like मनो सरे जो बताये ना, उसका तो, आप समझ ही क्या होंगा आप से क्या बात, like सरे, एक की बात क्लियर करते हैं, मतलब यार बच्चो ऐसा है, कि यह वो educators हैं, जो already बच्चो को, उनके drink college त इतना down to earth लेते हैं, कि आपको मैं बता दू यार chemistry मतलब पूरी chemistry पढ़ाना एक के बस के बात नहीं होती, sir, मैं कोटा में पढ़ा हूँ, sir, कोटा में रहा हूँ, organic की बात करें, inorganic की बात करें, physical की बात करें, अलग-अलग teacher पढ़ाते, sir, और कहीं न कहीं, sir, बच्चा इस पूरा moral down, तो यहां पर हमारी जो बास कर विया है, जो IIT रूर्की से पासा उटे, और chemistry मतलब इनके साथ ऐसा है, कि वो खेलते हैं chemistry के साथ, तो physical, organic, और inorganic, तीनों बच्चों आपको यही पढ़ाने वाले हैं, तो एक बार बताएंगे, अपने बारे में, कि क्या-क्या इ इसे कोई भात नहीं है, आप आराम से, मैं सबसारी सिंपल सा मानता हूं कि पढ़ाई मुश्किल नहीं होती, यह सोच होती है, मैं कहता हूं पढ़ना मुश्किल होता है, अब आराम से समझो, concept को समझो थोड़ा सा, थोड़ा concept समझो, थोड़ इसी practice कर लो, उतने में आ जात सब इसी हो जाता है, और chemistry सारा पस सोचने का खेल है, मुझे लगता है कि engineering जो होती है, वो सारा सीखने का खेल है, आपको सीख जाओ, दूसरे को सिखा दो, मलब आपको वो चीज 100% आ चुकी होगी, तो यह तो fix है, तो यह था हमारी बात है, मलब इसा लग रहा है, सर की बात चाहूँगा जो chemistry है न सर, वो chemistry ऐसी है, जेई में कि वो कभी दोखा नहीं देगी, सर, कभी नहीं देती, कभी नहीं देती, जेई की chemistry बहुत अच्य होती है, लेकि chemistry नहीं देती, क्या बात कर दी, हमने तो सही कर दी, तो यह तचे है, मैं math का educator होने के बाद भी में यह बिलक हमें पढ़ाने वाले हैं, आपके अपने जे के सार, जीतने सर, आपको पढ़ाएंगे, and बहुत ज्यादा शांदार, it's like math बहुत जादा important है, मुझे बाता है, मैंने exam दिया था, मुझे बाता है, कितनी जादा ज़रूआता है, basic physics के numericals के लिए भी आपको math चाहिए, so बिना होती है, hard concepts होते है, math में होते हैं, हर जगे help करता है, chemistry के numerical solve करने है, आपको math चाहिए, तो बिना अच्छी math के, आप इतना रहा बहुत मश्किल हो जाती है, इसके लिए, बिना math के तो दुकाने भी नहीं चलती है, मिल्कुल नहीं चलती है, हिसाब किताब के लिए math चाहिए, मिल्कुल, तो ऐसे मैं आपकी math बहुत जाद अच्छी करने माले है, जेके सर, इतना शान्दा इनका experience है, बहुत शान्दा इनका experience है, प्लस, बहुत सारी students को, इनने IAT, NIT तक पहुंचाया है, and obviously, हमने सब साथ में बात भी किया, आपको पता है, कि वीडियो कॉस पे इतने अच्छार है, सर्पहुत बाताते हैं, तो बहुत ज्याज़ा लगता है, सुनकर कर मुझे भी verder का है मुझे बहुत अच्छा लगता है जब और से बात होती है मुझे बहुत कुछी होती है लेकिन जो आपका रेंग को बूस्ट करना है अगर आपको लगता है कि यार मुझे पांच हजार के अंदर रेंग लानी है यह आप इनको math strong करनी पड़ेगी, बच्चों को पता ही नहीं होता कि हमें math में कितने questions करने चाहिए, physics में हमें कितने करने चाहिए, chemistry में हमें कितने questions करने चाहिए, तो यह सब आपको बताएंगे इस session में, और काफी कुछ सर ही अभी problem में चल रहे, confusion में चल रहे, course को लेके, कि सर syllabus change हुआ है, सबसे बड़ी problem है, आज के टाइम पर बात की जाए तो, हम बैठें यहां पर, सबका solution, rank plus और जो की बच्चों आपके सामने जही को हम लेके आए है, series rank booster, तो चलिए, सर, बच्चे, जिस गड़ी का इंतिजार करने से, कि सर, सब कुछ ठीक है, लेकिन classes जो है, उनका schedule का है, सर, क्या schedule है, classes daily होने वाली है, किस प्रकार से होने वाले हैं, तो भी एक बार थोड़ा साम बता देता, तरीके से, ताकि यह एक जो चीज़ा है, यह clear हो जाए, सब लोग अभी तक समझी के होंगे, और सर, इनको सब से पहले में यह बता दू, यह सर, लाइव होने वाज़ा, सब लाइव रहेगा आपके, जितनी भी classes रहेंगी, सारे की सरे लाइव रहेंगी, ताकि, सर, इसका लाइव का फाइदा है, तुरंत पूछ लिए, तुरंत कहीं न कहीं, जो confirm questions आने वाला है, क्योंकि हमें बच्चों यह lectures जो बनेंगे ना, इसमें बहुत मेहनत लगी है, और जो हमने मेहनत जो लगाई है, वह हम चाहते हैं कि बच्चों को convert करें, सर किसमें, इनके marks के form में, इनके marks और की rank में, तो अगर आपको लगता है, कि सर हमे अपनी rank को boost करना है, हमें selection 100% करना है, तो आपके लिए classes काफी ज्यादा important होने वाली है, तो चलिए सर दिखा देते हैं, कैसे रहेगा सारी classes का, चले देखते हैं, चलिए, तो यह बच्चों आपका weekly schedule, जो की रहने वाला है, बिलकुल live, तो आप में से काफी बच्चे अगर भूल जाते हैं, like गजनी की तरह, कि सर, अभी हम आपको देखेंगे, 15-20 मिनट बाद फिर भूल जाएंगे, सर किसी का call आजाएगा, किसी का message आजाएगा, कोई हमें 5 बचे time देगा, तो कलम वहाँ पोच जाएंगे, तो भाई, इसलिए note कर लो, easily, यहाँ पे बच्चों य अभी chemistry cup-cup पढ़ाने वाले हैं, तो यहाँ पे बच्चों मैं आपको बिल्कुल clear कर लूँ, कि यहाँ पे Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, मतलब 5 days आपको continuously live आके पढ़ाने वाले हैं, 5 days I think बहुत ज्यादा अच्छा रहता है, कि आपके पासे continuity रह जाती है, यह बहुत important है, अगर यह 5 दिन य 20 marks का increase मतलब मिलेगा, आराम से, बहुत आराम से, 20 marks तो आपको chemistry ने दे दिये सार एक week में, एक week में 20 marks, आपको अच्छे तेकिसान कर पाएंगे, बहुत शान्दार तेकिसे, और उसके बाद बच्चों आपको 5 से 6 जब आप यहाँ पे chemistry पढ़ेंगे, फिर उसके बाद आप आपको रुकना नहीं है, छे बज़े बच्चों में आपको मिल जाओंगा math के लिए, जो की math आपका Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, अब बच्चा यहाँ पे confusion से Saturday, Sunday क्यों छोड़ दिया भाई, रुको, अभी, अभी बहुत कुछ है, बहुत कुछ आभी तो, इसके बाद बच्चों आपको मन चोड़ना नहीं है, मनोसर इनको physics Monday को Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, अब बात आई कि सर, Saturday, Sunday क्या करने वाले हो, ब्रेक देने वाले हो, तो बाई देखो, Saturday, Sunday को पेटा हम जो आपको पढ़ाएंगे, उसका आपको revision करना है, आपको उनकी question practice करनी है, और उसके बाद आपको इसी channel पे non academic, मतलब य रहेगा सिधा सिधा academic, लेकिन आपके लिए कुछ information, या like, कुछ motivational video, जो आपकी पढ़ने में काफी सायता करेगा, तो कि आपको प्रिक्स वीडियो भी, तो कुछ निए कि आपको के बाद को इसको फास्ट भी सॉल्व करना है, उसको फास्ट भी सॉल्व करना है, बिल्कुल मैंसर भी चाहिए, मैंसर भी चाहिए होती है, तो कुछ लो इंपोर्टेंट सेशन है ना, वो हमने सटेंडे संडे के लिए रखे हैं, कि आपको हम कंटिनियसली प्रॉपर तरीके से पुरा गाइड करें, बिल्कुल, तो ये बच्छो आपका, आपकी पास रह जाएगा, इ तो कल सर आप इनको पांच बजे यहां पे मिल जाओगे इस चैनल पे, बिल्कुल, प्रॉपरली पांच बजे मिल जाएंगे, मैं चाहूँगा कि तभी लोग टाइम पर आए, कुछ भी मिस ना करें, अपकी हरे क्लाफ बच्छे को काफी बच्चे यहां पे होंगे, जो रि इसका क्या लएगा, नई कोई पैसे नहीं है, कोई भी नहीं है, हमारे लिए क्या की मत है, हमारे तो यह क्या आपका सेलेक्शन हो, आपको अच्छी रैंक मिले, आपको अपने पसंद के आईट में जा जैसे कि मैं गया था, मुझे बहुत खुशी होती है हमेशा, तो आप महनत करो, आओ, पढ़ाओ, एंड बस अपने कॉलेज चले जाए और अपनी पसंद की ब्रांच लो, अब इसली बात है, ब्रांच इंपोर्डेंट है, ब्रांच के लिए सा रैंकिंग लगती है, रैंक अच्छी होगी तो कॉलेज भी अच्छा मिलेगा, प्लस उसके अंदर ब्रांच, अगर आपकी CS ब्रांच, सर जैसे आपकी CS ब्रांच थी, बहुत शानदर, तो ऐसे में आपकी अपनी पसंद की ब्रांच लो, बहुत अच्छा लगता है, तो इसके लिए हमें कुछ नहीं चाहिए, वर्चस आप आओ, अच्छे से पढ़ाई करों, साथ ही साथ और बच्चों का confusion होता है, कि सर अब हमें आगे और क्या-क्या करना चाहिए, तो इसके बारे में हम discuss कर लेते हैं जल्दी से बच्चों से, क्योंकि session इनको हमें पूरा देना है, क्योंकि काफी कम time में, पूरा session देना है, ठीके, तो यहां पे, सबसे तर्में बच्चों में इनको proper follow करना है, जो कि हर एक lecture आपके 4 marks को secure करेगा, तो यह आपको money to Friday regular करना होगा, तो इसलाइक कि हर एक lecture, हर दिन में आई आप कहीं ने कहीं, physics, chemistry, math, आपने 12 नमबर आप पक्के कर लें, 12 marks आपके regular fix हो जाएंगे, इनको साथ ही साथ हम notes भी provide कर वा रहे हैं, जो हम यहां पर लिखेंगे, जो कि इनको provide होगा, कहां पर, टेलिग्राम चैनल पर, description में दे रखा है, बेटा, टेलिग्राम का, वहां से कहा लेना, इसका आपको फाइदा भी अच्छा रहेगा, like, sir, एक डर रहता था थोड़ा सा, कि क्या इतना काफी है, तो आपको एक clear रहेगा, कि ह इतना ही करना, इसे ज्यादा भी नहीं करना, और और मेनद का भी sense नहीं है, और नोट्स काफी sufficient है, short notes होंगे, important concept होंगे, तो अगर आपके पास short notes भी नहीं है, तो वो भी इनके पास automatic पहुंच जाएंगे, तो long notes आपके पास होंगे, अच्छा है, proper बढ़ो, लेकिन exam time में, अगर आपको अच्छा करना है, तो NCRT को बोलना मत, और काफी बच्चे यहां पे होंगे, जो अभी boards के भी exam देने वाले है, तो भाई, कही न कहीं आपको फायदा करेगी, और इनको एक चीज और करनी होती है, last five years के questions, pyqs, तो बेटा, अगर हमने pyqs नहीं किये हैं, तो व लोगे, मुझे ऐसा लगता है, कि आप बेटा, फोड के आ जाओगे paper को, पर सार मेरे को लगता है, थोड़ी बाद चीज़ा और भी कर सकता है, एक तो चीज़ा और जोने करनी है, मेरे साफ से न, एक बच्छे कहता है, reference book का, कि NCID ठीक है, पर क्या हमें reference book चाहिए, तो मैं आपको यह simply कहूँगा कि कोशन प्रैक्टिस जतनी ज्यादा करोगे, उतना अच्छा है, जतनी ज्यादा लगा सको, तो यहां प्यार भाई, एक यह भी चूशन ने बताई कि कोशन प्रैक्टिस, उसके लिए आप चाहो तो कोई reference book ले भी सकते है, अब कर रहे हो, अच्छी कहूंगा, एक एक चैप्टर के सर, इनके पास 100-100 कुशन है, क्योंकि 12 चोईश शिप्टे होती है सर, हां, बिल्कुल, काफ़ी सारी शिफ्ट होती है, और दो अगर एक साल की बात करें, तो चोईश शिप्ट हो गई सर, अगर एक में चैप्टर भी लूँगा, तो चोईश करना चाहिए सेलेक्शन देगा इसकी गारेंटी में दे रहा हूं अगर आप में से काफी बच्चे ऐसे हैं जो नहीं पड़े हैं वह इन चीजों को फोलो कर दो और अपना हंडेट परसेंट सेलेक्शन आप ले सकते हो बहुत कम ताइम में अगर इन्होंने इतना कर लिया इस कि what kind of questions can come because of syllabus change तो अब सर आपको इस पर क्या लगता है कि क्योंकि chemistry के अगर में बात करो तो कुछ chapter तो सर वैसे ही उड़ा दी बिल्कुल बहुत जादा रहत भी आसल में कहें तो कि आपकी chemistry के काफी जादा chapters eliminate हुए हैं तो ऐसे मैं एक confusion जरूरू मुझे रहत से कम तो ज्या दिया गया है हाँ यह जरूर हुआ है कि जाजा जो फाल्दू थेओरी नहीं चाहिए लाइक जैसे मैं बोला था सोचने का खेल है जितना तिमाग दोड़ाएगा ना आई टी में वही जाएगा लाग यह नोटिस किया है जितने मेरे आई टी के दोस्त हैं जो भी हम अलग ल सकते हो सीरा सर हम इनको डारिक बोल देते हैं कि वाई क्लास में आ जो और आपको और हम लड़ाई करने जा रहे हैं हमें यही नहीं पता कि हमारा एनिमी कितना बड़ा है हाँ टारिकेट तो पता होना है अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि सर जर्नल की अगर में बात करो तो जर्नल में इनका एनाइटी के लिए हां एनाइटी के लिए इनका सेफ इसकोर सर क्या होने वाला है हाँ सर यह इंपॉर्टेंट है हर किसी का टार्गेट होता ना सर इतना तो आना चाहिए तो सर मेरे साफ से जनरल आउसली बात है इनके कट ओफ भी जादा रहती है तो सेफ स्कोर के लिए भी लड़ाई बहुत होती है तो मैं आपको कॉंगा कि सर कम से कम आइटी तो होना ही सर ने बोला 180 अब बेटा मैं आपको बताओ कभी-कभी जैसे कि आपके 6 रांड और 2 रांड होते हैं सीसेव रांड काउंसलिंग के लिए तो सर आपको पता है मतलब इसमें काफी कम मार्स में भी इनको एनाइटी कोलेज मिल जाता है अगर मैं यहां पर बात करूं तो सर 170 मा कोलेज थोड़ा नीचे जा सकता है और नाइटी कोलेज इनको मिल सकता है और अगर मैं यहां पर EWS की बात करो सर तो EWS जो की Economic Week session होता है जर्नल वालों के लिए इसमें सर इनको 160 मार्क पे एनाइटी मिल सकता है और अच्छी ब्रांच इनको कम से कम 180 तक जाना पड़ेगा थोड़ा तो मैनत करना पड़ेगा लेकिन एनाइटी आपको अच्छा मिल जागा तब और इसके बाद सर आता है OBC मैंने Safe School का ह है एनाइटी के लिए मतलब जो होता है ना कि बच्छमन से खौब लेके मिठता कि एनाइटी आइटी हां वो तो पूरा होगा अलागी अब यह जितना ऊपर जाओगे जितनी और मैनत करोगे अपना और लेवल बढ़ाते चले जागा ओवी सी का सर यहां पर मुझे लग रह ले लो फंडेड या उसे कम में भी आपको आराम से एनाइटी मिल जागा इतनी मेर तो बंत नहीं है यह ठीक ना यह लगबक वो बच्चे हैं जो लगबक कितने होने वाले सर पचास अजार बच्चे होने बाकी बच्चों के नहीं आते सर इतने बहुत आता नहीं आते आप को लगता हूँए पेपर बहुत बच्चे बेट सराथ बारालाइब बच्चे पेपर देते हैं लेकिन की अगर मैं बात करूं 99 पर सेंटायल की अगर मैं बात करूं 99 के लिए सर यह जाता है 88 marks और EWS के लिए सर यह जला जाएगा 85 to 84 marks के something और OBC के लिए सर यह जा सकता है लंसम 80 marks और यहां पे सर इनको रहेगा यह 45 marks पे लिए अगर आप केवर 45 marks भी लिया होगा तो भी आपको IAT मिल जाएगा बिलकुए IAT मिलेगा नहीं सर का पेपर के लिए के लिए के लिए हां इतना तो बनता है इतनी मेरे मिनिमम मेरे तो लग इतना कर लो और यह नवर्स तो सर आराम से आ जाते हैं अगर बात करें तो selection के लिए सर इतने marks चाहिए हैं और दो से तीन मन्त सर इनको अच्छे से करके अगर ऐसा है तो बिलकुल हो सकता है और अगर आपको लगता है कि या कोई डाउट है कि सब्सक्राइब के साथ आराम से तो पांच बजए मिलेंगे और सभी लोग यह टाइम फिक्स कर लेना लागे तीन घंटे आप अब बहुत लाइफ टने वाले होंगे बहुत अच्छी लाइफ होने वाले आपके सारे डिसकस करेंगे और अपरी नोट करके रख लेना फिक्स कर लेना मोबायल में अच्छाई डालनो कुछ भी करो पर यह तीन घंटे आपको फिक्स आगे रखने हैं को वह बीचीज मिच नहीं करनी है एंड अपने फ्रेंड्स का शेयर जरू करना है तक कि सभी को ब्रावर पाता रहें तक तक तोड़ेंगे नहीं तब तक रुकेंगे नहीं बेलकुल भी आना भूलना नहीं तो ओके बच्छो बाइट टेक केर और अगर कोई भी डाउट सो तो कमेंट करके जरूर कर दो बताइले जया झाली हो को बाईब भी अच्छो बश्टा बादाई जड़े कि डिल्स वाली ओड़े घंगे ये क्शड़े मीत को ओड़ब टों को परोगे एंगे नहीं अटो बावे जड़े लूब एंगे लूब कि ये बाख